बिग बॉस सोला की दूसरी रणर अप रही थी प्रियंका चाहर चौधरी लेकिन उन्होंने बहतरी गेम प्लान और एटिट्यूट से लोगों के दिलों में खास जगा बनाई प्रियंका इन दिनों बिग बॉस सोला में अपनी सक्सेस को एंजोई कर रही है वो अपनी जर्नी फैशन स्टेट्मेंट और परसनल लाइफ को लेकर चर्चा में है हम यहां आपको प्रियंका के बारे में कुछ अंजाने फैक्ट्स बता रहे है प्रियंका चाहर चौधरी के बारे में ऐसी बाते सामने आई जिससे पता चलता है कि वो कितनी स्ट्रॉंग है वो साबित करती है कि वो कभी परिस्थतियों से हार नहीं मानती ऐसा बिग बॉस में भी देखने को मिला था एक इंटर्विव में प्रियंका से उनकी पहली नौकरी और पहली सालेरी के बार में पूछा गया इसके जवाब में उन्होंने बताया कि उनकी पहली सालेरी 75 रुपई थी प्रियंका चौधरी ने बताया पहली नौकरी अगर मैं बोलू तो मैंने रेडियो पर एक शो किया था जब मैं पाचवी क्लास में थी और पहली सालेरी उसी की ही थी वो भी 75 रुपए इसके अलावा प्रियंका चौधरी ने अपने पहले फोन के बारे में भी बताया और याद किया कि उन्होंने अपना पहला फोन कॉलेज में अपनी पुरानी किताबे बेच कर खरीदा था जाहिर है प्रियंका चौधरी ने अपने कर्यर में एक लंबा सफर तै किया है वह जाइपूर के केंद्रे विध्याले में पढ़ी ही है उनकी मा पढ़ी लिखी नहीं है उन्होंने अपनी मा को उनका नाम लिखना और साइन करना सिखाया है प्रियंका चाहर चौधरी का असली नाम परी चौधरी है उनके घरवाले जब प्रियंका के लिए वोट मांग रहे थे तो उन्हें परी के नाम से बुला रहे थे विग्बस सोला में प्रियंका चौधरी रंकित गुप्टा की जोड़ी को खूब पसंद किया गया था उन्हों ने उडारिया में एक कपल की भूमी का निभाई इसमें भी दोनों की जोड़ी को खूब पसंद किया गया प्रियंका चौधरी के शोव से बहार आने के बाद से चर्चा है कि शारुक खान स्टार डंकी में काम करेंगी हाला कि इसकी कोई अधिकारिक पुष्टी नह हुए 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 है